नमस्कार दोस्तों, कैसे आप लोग? आई होप सभी लोग बहुत बढ़िया होंगे और बहुत बढ़िया तरीके से अपनी तैयारी कर रहे होंगे। तो आज की वीडियो उन लोगों के लिए जो बहुत समय से तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि मुझे पता है कि मेरे साथ इस यूट्यूब चैनल पर जो भी लोग जुड़े हुए हैं, मैक्सिमम लोग वो है जो नए एस्पिरेंट है, एचपी पुलिस की तैयारी कर रहे हैं या किसी बेल्ट फोर्स की तैयारी कर रहे हैं। तो आप लोगों के लिए आज की वीडियो बहुत ही खास होने वाली है। इस वीडियो को पूरा एंड तक देखें, क्योंकि आपका थोड़ा सा मैं रास्ता चेंज करूँगी, क्योंकि बहुत सारे लोग एचपी पुलिस की तैयारी कर रहे हैं। एचपी पुलिस की तैयारी तो आप कर रहे हैं बहुत समय से और करते भी रहे हैं। फर्स्ट प्रेफरेंस अगर आप अपने हिमाचल की ही बेल्ट फोर्स को देते हैं उस लिए। तो दोस्तों आज की जो वीडियो है उसमें मैं आप लोगों को बताना चाहूँगी कि हिमाचल प्रदेश पुलिस की जो वैकेंसी है वो अक्टूबर तक आपकी आने वाली है। मतलब अक्टूबर में ही शायद आपके फॉर्म फिल होंगे, सितंबर अक्टूबर में, उससे पहले आपके फॉर्म फिल नहीं होंगे। इस बीच आप से बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होंगे जो परेशान हो चुके हैं इस चीज़ से कि अभी तक वैकेंसी क्यों नहीं आई। तो जो अभी ये वीडियो है ये उस चीज़ से शायद आपको थोड़ा सा बाहर निकाल सके, क्योंकि SSC GD अगर आपने इस बारे में नाम सुना हो तो जो ये SSC GD है ये पैरामिलिट्री फोर्सेस है, जैसे कि बीएसएफ, सीआईएसएफ और जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर जो पैरामिलिट्री पुलिस आती है, पैरामिलिट्री फोर्स आती है, उसमें आपका सिलेक्शन करवाती है ये SSC GD के थ्रू, उसमें आपका सिलेक्शन होता है। तो इसमें हर साल बहुत सारी वैकेंसी आती है। तो इस साल भी SSC GD ने लगभग छियालीस हज़ार के आसपास वैकेंसी आउट की है, जो कि सिर्फ पैरामिलिट्री फोर्सेस की है, यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट की पुलिस। ठीक है, तो इसमें आपको छियालीस हज़ार के आसपास वैकेंसी देखने को मिलेगी, जिसमें कि इकतालीस हज़ार के आसपास बॉयज़ की वैकेंसी है और लगभग पाँच हज़ार के आसपास आपको वहाँ पर महिला उम्मीदवार देखने को मिलेगी। ठीक है, तो अगर जो लोग मेरे चैनल को शुरू से प्रॉपर तरह से फॉलो कर रहे हैं तो उन लोगों को पता है कि जब मेरा एचपी पुलिस में सिलेक्शन हुआ था उस दौरान SSC GD का भी जो मैंने एग्ज़ाम और ग्राउंड दिया था वो भी मेरा क्वालिफाई हो गया था। लेकिन मैंने फर्स्ट प्रेफरेंस एचपी पुलिस को ही दी थी, पता नहीं क्यों, आ, लेकिन मैं हिमाचल में ही रहना चाहती हूँ। लेकिन आ, आप लोगों के लिए एक सुनहरा मौका है कि आप इस वक्त जॉब की ज़्यादा ज़रूरत है, बेरोज़गारी बहुत ज़्यादा है और वैकेंसी जब आपको पता है कि सेंटर लेवल पे इतनी ज़्यादा वैकेंसी आप निकल के आ रही है तो आप उसी लेवल की तैयारी करें, क्योंकि जो आपका ये एग्ज़ाम होगा SSC GD का, इसमें भी आपके मैथ, रीजनिंग, आपका जनरल स्टडीज़ और आपकी साथ में हिंदी या इंग्लिश दो में से एक सब्जेक्ट जिसमें आपकी अच्छी पकड़ है, तो उस सब्जेक्ट को आप ऑप्शनल तौर पर रख के उसका पेपर दे सकते हैं। ठीक है, तो इसमें यही चार तरह के सब्जेक्ट आते हैं। हिंदी, मान लो आपने हिंदी इंग्लिश में से हिंदी चूज़ किया तो हिंदी, रीजनिंग, मैथ और जीके। जीके के साथ साथ आपका करंट अफेयर भी उसमें ऐड हो जाता है, ठीक है। और वही जो पढ़ाई आप एचपी पुलिस के लिए कर रहे हैं, बस वही पढ़ाई, वही किताबें आपको इसके लिए भी पढ़नी है। थोड़ा इसमें डीपली पढ़ाई करनी है, थोड़ा सा सिलेबस इसका ज़्यादा है। इसमें प्रीवियस ईयर SSC GD के अगर आप जितने ज़्यादा लगा सकें एसएससी के, वो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट में SSC GD जो भी एग्ज़ाम कंडक्ट करवाती है, एसएससी की तरफ से जो भी एग्ज़ाम होते हैं उसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आते हैं। मान लो अगर चालीस क्वेश्चन आ रहे हैं तो चालीस में से कम से कम तीस क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर के रिपीट होते हैं, ठीक है। तो उसको आप ज़रूर देखें, करें, इस भर्ती को लगाएं। साथ ही साथ इसका जो सेकंड एडवांटेज मैं आपको बताने जाऊंगी वो है इसकी सैलरी के बारे में। अब जैसा कि आप लोगों को पता है कि हिमाचल प्रदेश पुलिस में हम लोगों की सैलरी और पे स्केल, डीए ये बहुत कम है। बल्कि अगर आप SSC GD को ज्वाइन करते हो, सेंट्रल पैरामिलिट्री फोर्सेस में जाते हो, तो आपकी जो सैलरी है वो बहुत ज़्यादा होगी, लगभग हमसे डबल आपको सैलरी वहाँ पर मिलेगी। साथ ही साथ आपको अलाउंस भी बहुत सारे मिलते हैं, ठीक है। और मतलब बहुत सारी फैसिलिटीज़ आपको पैरामिलिट्री फोर्सेस में मिलती है। तो मैं आपको प्रेफर करूँगी कि आप सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ को जाएं और SSC GD के आप पेपर पैटर्न को समझें और उसका ग्राउंड करें। अब बात आती है SSC GD में ग्राउंड किस तरह का होगा। आप सभी लोगों को पता है कि पुलिस में हिमाचल प्रदेश में जो ग्राउंड है वो बहुत टफ कर दिया गया है, जबकि आपका जो सेंट्रल गवर्नमेंट SSC GD का जो ग्राउंड है वो बहुत आसान है। मतलब इसके कंपैरिजन में वो आपके लिए काफ़ी आसान है, ठीक है। वहाँ पर आपकी सिर्फ रेस होती है, रनिंग होती है। तो लड़कियों की रनिंग होगी शायद सात आठ मिनट में, जिसमें कि आपको सोलह सौ मीटर है, सात या आठ मिनट में आपको कंप्लीट करनी है। बॉयज़ की जो रनिंग है वो होगी शायद पाँच किलोमीटर के आसपास, जिसमें कि आपको सत्ताईस अट्ठाईस मिनट आपको आराम से मिल रहे हैं। तो पाँच किलोमीटर सत्ताईस अट्ठाईस मिनट में आराम से आप कर सकते हो। लेकिन आपका जो SSC GD में जो आपका वेट क्राइटेरिया है वो चेक किया जाता है बाद में मेडिकल में, मतलब जो जो उसका शारीरिक मापदंड है आपको उसके अनुसार फिट होना ज़रूरी है। तो आप I hope आप मेरी बातों को समझ गए होंगे कि जो लोग तैयारी कर रहे हैं और जिन लोगों को शौक ही बेल्ट फोर्स में जाने का, और आपको पता भी है कि बेरोज़गारी बहुत ज़्यादा चल रही है, तो आप उस चीज़ को ज़रूर ट्राई करें। और उसका एग्ज़ाम, उसका जो फॉर्म है वो दोस्तों सत्ताईस अगस्त इसी महीने से आपके फॉर्म फिलअप होने शुरू हो जाएंगे, तो आप उस फॉर्म को फिलअप कर लीजिएगा। जैसी उसकी नोटिफिकेशन आएगी उसके रिगार्डिंग भी मैं आपके लिए वीडियो बना दूँगी। तो बस मैंने ये वीडियो आपको इसलिए बनाई कि आप थोड़े से अवेयर हो जाए उस चीज़ के लिए कि इस एग्ज़ाम के साथ साथ हम इस एग्ज़ाम को भी भरेंगे और वहाँ पर भी हम ग्राउंड और रिटन एग्ज़ाम देकर आएंगे। और अगर आपकी तैयारी सच में बहुत बेहतरीन है तो आप उस एग्ज़ाम को क्रैक कर लोगे और क्योंकि आपको पता है कि वहाँ वैकेंसी भी बहुत ज़्यादा है तो बहुत ज़्यादा चांसेस है आपकी मेहनत की, वहाँ आपकी मेहनत ज़रूर रंग लाएगी, ठीक है। तो बात करते हैं, अगर आपसे मैं बात करूँ कि PARAMILITARY FORCES की जो सैलरी है वो बहुत ज़्यादा है, मतलब हमारी सैलरी से तो लगभग डबल है, क्योंकि जो लोग मेरे चैनल को शुरू से देख रहे हैं तो उनको पता है कि मेरी एक दोस्त, मतलब मैंने और उन्होंने SSC GD का पहले वाला एग्ज़ाम साथ में दिया था, ठीक है। तो उस वक्त मेरा नाम आ गया था, उनका नहीं आया था, लेकिन वो लगातार उसमें मेहनत करती रही और अगले साल उनका नाम SSC GD में सिलेक्ट हो गए थे वो लोग। तो वो भी SSC GD की ट्रेनिंग कर रहे हैं बीएसएफ में। तो मैंने उनसे उनकी सैलरी के बारे में पूछा कि आप अगर एक बार सैलरी के बारे में बता दें तो ये बात बहुत से एस्पिरेंट को मोटिव मोटिवेट कर सकती है कि हाँ चलो इसकी तैयारी करते हैं, घर की गरीबी भी मिट जाएगी और हमारे जो आ, बहुत सारे सपने हैं वर्दी को पहनने के और भी बहुत सारे जो सपने हैं कि हम देश की सेवा करें, तो वो चीज़ आपकी शायद यहाँ फुलफ़िल हो सकती है, ठीक है। तो अभी वो ट्रेनिंग कर रही है, लेकिन उनकी सैलरी फोर्टी प्लस, मतलब चालीस हज़ार से ऊपर ऊपर की अभी सैलरी उनकी। और उन्होंने बताया कि जैसी उनकी ट्रेनिंग कंप्लीट होगी, अभी अक्टूबर में उनकी ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाएगी, तो जो उनकी सैलरी है वो पचास हज़ार से ऊपर चली जाएगी। इसके अलावा उनको अलाउंस भी बहुत सारे मिलते हैं, बहुत सारे बेनिफिट भी मिलते हैं। सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉई है, फिफ्टी परसेंट उनको डीए आराम से मिल जाता है। तो सैलरी लगभग एचपी पुलिस से डबल उनको वहाँ पर ट्रेनिंग के बाद डायरेक्ट मिलती है। तो हम कहीं ना कहीं सैलरी में भी उनसे पीछे हैं। तो अगर आप लोग चाहते हो कि आप कुछ अच्छा कर रहे हैं, अब आपने इतनी तैयारी कर ही ली है, बहुत सारे बच्चे मेरे पास कमेंट करते हैं कि दीदी पढ़ाई कर कर के पागल हो गए, बहुत पढ़ लिया, बहुत पढ़ लिया, तो एक बार आप उस एग्ज़ाम को ज़रूर लगाएँ और वहाँ पर आप अच्छी पोस्ट भी ले लोगे और आपके पास अच्छी सैलरी भी होगी, ठीक है। तो आज की वीडियो यही थी कि 27 अगस्त इसी महीने से SSC GD के जो नोटिफिकेशन है वो उसमें आपको फॉर्म फिल करने के लिए आ जाएगा। तो और जैसे सबसे पहले इसमें फॉर्म फिल होंगे, ऑनलाइन फॉर्म फिल होंगे और इसके बाद होगा इसका ऑनलाइन टेस्ट, ठीक है, जो कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। वो आपका जनवरी या फरवरी में हो सकता है, फरवरी और मार्च के बीच आपका एग्ज़ाम हो जाएगा। तो अपनी तैयारी उसी हिसाब से रखें। अगर आप इसके टेस्ट में क्वालिफाई हो जाते हैं, अच्छे नंबर आपने ले लिए, उसमें टेस्ट में ये बात याद रखना कि नेगेटिव मार्किंग होती ही होती है, तो इस चीज़ का ध्यान रखें। उसके बाद जैसे ही आप इस टेस्ट को क्वालिफाई कर लेंगे, आपको ग्राउंड टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। उसके लिए भी आपको कोई सेंटर, कोई भी सेंटर दिया जा सकता है जिसमें कि आप ग्राउंड टेस्ट क्लियर करोगे। और ग्राउंड टेस्ट एचपी पुलिस के अकॉर्डिंग इसमें बहुत आसान है, जो कि मैंने आपको पहले भी बताया। तो ग्राउंड टेस्ट भी आप क्लियर कर लोगे। वो लोग जो सच में जेन्युइनली तैयारी कर रहे हैं और उनके लिए वैकेंसी नहीं आ रही, तो वो इस वैकेंसी को एक बार फिलअप ज़रूर करें, ठीक है। और अभी जनवरी फरवरी तक आप खूब दिल लगा के पढ़ाई करें ताकि आपका सिलेक्शन कहीं ना कहीं हो जाए, क्योंकि मेन चीज़ अभी इस वक्त ये है कि आपको सिलेक्शन लेना है।
बेरोज़गारी बहुत ज़्यादा है। उस चीज़ को आपने सबसे पहले तो बेरोज़गारी के उस बड़े पत्थर को तोड़ना है कि हाँ अब हमारे पास रोज़गार है। साथ ही आप लोगों का शौक बेल्ट फोर्स का उसके लिए आपको बता दिया कि आप SSC GD का फॉर्म फिलअप करें, ठीक है। बाकी जब मेरी दोस्त कभी भी आएगी तो मैं उसका इंटरव्यू ज़रूर लूँगी, आप लोगों से उनको ज़रूर मिलाऊँगी कि किस तरह से क्या क्या होता है एक लड़की के लिए बीएसएफ में ज्वाइन करना और क्या क्या उनके लिए दिक्कत परेशानी और क्या क्या एडवांटेज है उनके लिए। इस पर भी जल्दी वीडियो बनाएंगे जैसी वो ट्रेनिंग से वापस आएगी। तब तक आप इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। इस चैनल पे आपको बहुत सारी नई नई बातें देखने, सुनने और समझने, सीखने को मिलती है। साथ साथ इस चैनल पे बहुत सारे व्लॉग्स भी आते हैं, तो इस चैनल को लाइक कर, सब्सक्राइब कर दे और मिलेंगे जल्दी नई वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय। और अपनी तैयारी को बस इसी तरह से जान लगा के रफ्तार दे दे ताकि आप जल्दी से तैयारी करके किसी भी एक अच्छी पोस्ट को आप हासिल कर लें। बाकी SSC GD से रिलेटेड मैं एक फुल डिटेल्ड वीडियो बनाऊंगी। ये वीडियो मैंने सिर्फ इसलिए बताई कि आप लोग तैयार हो जाए, आपको आगाह करने के लिए कि तैयार हो जाए। SSC GD में इसी महीने से आपकी वैकेंसी निकलने वाली है, 27 अगस्त से आपकी वैकेंसी आउट हो जाएगी। हो सकता है 27-28 के बाद आपके फॉर्म फिलअप होने शुरू हो जाएँ, तो तैयार हो जाए उस चीज़ के लिए जिसकी आप तैयारी अब करने जा रहे हो या कर रहे हो अभी तक, उन्हीं चीज़ों को थोड़ा सा और पॉलिश कीजिए। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो पर एक लाइक ज़रूर कर दे और अपना प्यारा कमेंट कमेंट बॉक्स में ज़रूर डाल दें।